नमस्कार, Vindhya Times में आपका स्वागत है और आज हमारे साथ एशिया रिकॉर्ड होल्डर विभूति मिश्रा है। हम उनसे महिलाओं के बारे में उन तमाम मुद्दों पर बात करेंगे जो अक्सर महिलाएं करने से झिझकती हैं, वो तमाम बातें जो घर से निकलकर कैमरे तक नहीं आ पाती हैं। हमारे साथ विभूति हैं। विभूति, पहले तो बहुत स्वागत करना चाहूँगा आपका।
Thank you so much.
विभूति, आपने पीरियड्स और एनीमिया को लेकर एक पोर्ट्रेट बनाया। 4000 स्क्वायर फीट का वो पूरा पोर्ट्रेट था जिसमें 12000 सैनिटरी पैड का यूज़ किया गया। मैं तो पहले यही पूछना चाहूँगा कि इतने सारे पैड्स का किया क्या गया और आपने खुद यूज़ कर रही हैं आप या अन्य किसी को दिया?
मैं इस रिकॉर्ड को बनाने के तुरंत बाद ही मैंने अपने माँ बाप के साथ में ये डिसाइड किया था कि अब क्योंकि ये इतना बड़ा अमाउंट था, ट्वेल्व थाउजेंड सैनिटरी पैड्स घर के अंदर रखे रहना, मम्मी पापा भी यही पूछ रहे थे क्या करना है, अब इसकी दुकान तो नहीं लगानी है।
हम्म।
तो हमने ये डिसाइड किया कि हम स्कूल से स्टार्ट करेंगे। मैं हर स्कूल जाऊंगी, वहाँ पे एक एक कार्टून सैनिटरी पैड का दूंगी और उन्हें बच्चियों को बताऊंगी कि इसका कैसे यूज़ किया जाए।
हाँ। हाँ।
क्योंकि एजुकेशन होने के बाद भी बच्चियों को ये नहीं पता होता था कि चार घंटे में सैनिटरी पैड को चेंज करना है, या तो फिर सैनिटरी पैड के साथ भी और भी ऐसी सैनिटरी चीज़ें हैं, ऐसी नैपकिन्स जैसे कि टैम्पन्स है, ऐसे और मेंस्ट्रुअल कप्स हैं जो कि पीरियड्स के टाइम पे यूज़ किए जा सकते हैं।
हम्म।
ये सारी चीज़ों को बताने के लिए मैं निकल पड़ी अपने घर से। मैं गई ज्योति स्कूल, अपने खुद के डी पॉल स्कूल, मैं सीधी गई वहाँ सिद्धभूमि स्कूल। तो यहाँ सारे स्कूल्स में मैंने एक बहुत कॉमन बात सुनी बच्चियों के मुंह से कि मैम ये टैम्पन यूज़ करने से, मतलब नाइन्थ या टेंथ स्टैंडर्ड की लड़कियाँ आगे आ रही थी और पूछ रही थी अकेले में जाके अपनी टीचरों से बच के कि मैडम आप ये बताएं हमें कि ये टैम्पन यूज़ करने से कहीं हमारी वर्जिनिटी तो नहीं चली जाएगी।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
अब पहले तो मैं ये सुन करके परेशान कि ये नाइन्थ स्टैंडर्ड की बच्ची को अपनी वर्जिनिटी का क्यों इतना, इतना ऐसा टेंशन क्यों हो रहा है।
बिल्कुल।
पर फिर मैंने इस झिझक को हटाया, मैंने बोला नहीं इससे ऐसा कुछ भी नहीं होगा। मैंने उसे कंफर्टेबल किया, मैंने उसे अपनी एक दोस्त से बात कराई जो कि गायनेकोलॉजिस्ट है, उसको हम, हमने एक्सप्लेन किया इस बारे में। बहुत डरी हुई थी वो कि मैडम बताइए, हम ठीक है हम यूज़ कर सकते हैं, हमारी स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ अच्छी हो सकती है, बट what if मेरी वर्जिनिटी चली जाए तो मैम आगे मुझे शादी करने में दिक्कत जाएगी।
हम्म। हाँ, हाँ।
तो जो सारे टैबू चल रहे हैं, जैसे अचार को मत छुओ और अपने भाई को मत छुओ पीरियड्स होने में, जैसे हो सकता है आपके पापा को भी दिक्कत हो, मैं और आप पीरियड्स में बात कर रहे हैं।
बिल्कुल। हाँ। नहीं नहीं, मुझे कोई दिक्कत नहीं, आप बताना चाहें।
<laughs> तो, तो इसीलिए, अ, उन बच्चियों के पास से ये जो वर्जिनिटी का एक क्वेश्चन आया था, ये काफ़ी परेशान करने वाला था।
बिल्कुल। हाँ।
मतलब एजुकेशन जहाँ से निकल रही है स्कूल्स, वहाँ पे ही बच्चियाँ इतनी एजुकेटेड नहीं हैं अभी सेक्स एजुकेशन को लेके, एक अच्छे टच और बैड टच को लेकर के, कि अगर मैंने आपको टच किया है, आपने मुझे टच किया है तो मुझे कैसा फील होना चाहिए, और अगर मुझे वो गंदा लग रहा है तो मुझे कैसे रिएक्ट करना चाहिए, या तो फिर ये ये सारी जितनी भी बातें होती हैं इसके लिए बच्चियों को एजुकेशन नहीं मिल पाना, लड़कियों को या लड़कों को, दोनों को ही, ये मुझे ऐसा लगता है बहुत गलत है और बहुत जल्दी शुरू होना चाहिए कि मैंडेटरी हो जाना चाहिए कि हाँ अब हर स्कूल में सेक्स एजुकेशन मिलना बहुत ज़रूरी हो, ताकि बच्चियों के दिमाग में जो इतने हज़ार सवाल घूम रहे होते हैं जिसकी वजह से शायद उनकी एजुकेशन में भी फ़र्क आ रहा होता है, वो सब कम हो।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। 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 सेक्स एजुकेशन की आपने बात की, हमारे समाज में अक्सर हम ये देखते हैं कि फीमेल और मेल के बीच जो मेल को अप माना जाता है सेक्स एजुकेशन में, उसको लेकर क्या मानती हैं?
मुझे ऐसा लगता है कि सेक्स एजुकेशन मिलने की वजह से ज़्यादा फ़ायदा लड़कियों को होगा, ताकि वो ये जान पाएंगी कि क्यों हमें किसी लड़के के पास उस अर्ली एज में नहीं जाना है, मतलब उतनी जल्दी हमें वो सारी चीज़ें नहीं करनी है।
हम्म। हाँ।
और जैसे कि मैंने आपको ये गुड और बैड टच बताया, ऐसे ही एक एचपीवी वायरस होता है जो कि कैंसर फैलाता है लड़कियों के अंदर, उनके वजाइनल एरिया में, ठीक है।
हम्म। अच्छा।
और वो कैसे होता है?
हाँ।
Just because of this intercourse. ये इंटरकोर्स की वजह से ही ये वायरस जो है फीमेल्स के अंदर एंटर होता है। और फिर अगर इसमें भी एजुकेशन की यही कमी है कि आज एचपीवी वायरस के टीके प्यूबर्टी के पहले लगाए जाते हैं, पर बच्चियों को उसके बारे में नॉलेज नहीं है।
हम्म।
शायद मुझे भी नहीं होता कि अगर मेरी दोस्त गायनेकोलॉजिस्ट नहीं होती तो।
हम्म।
और इस वायरस के आ जाने के बाद में आपको कैंसर हो सकता है। ये कैंसर का ही वायरस है और इससे ही आपको कैंसर होगा उस एरिया में।
हम्म।
और इसीलिए इंटरकोर्स करने के हर तीन साल बाद आपको स्क्रीनिंग टेस्ट कराना चाहिए कैंसर का, कि कहीं आपको कैंसर आपके बॉडी में तो नहीं चालू हो रहा।
हम्म। हम्म।
ऐसा ही ये जो गुड और बैड टच का मैं आपको एक इंसिडेंट शेयर करना चाहूँगी।
बिल्कुल।
मैं अपने पास के ही सिरमौर चौराहे में ऑटो से उतरी, क्योंकि मैं बहुत जल्दी में थी।
हम्म।
मैंने, जैसे कि आपको पता है मैं स्केच आर्टिस्ट हूँ, मैंने अपना सामान दिया उन्हें, डिलीवर किया और मैं बहुत जल्दी में थी और मैं भागी जा रही थी ऑटो पकड़ने को दोबारा। एक आदमी आया था, उसने बगल से मेरे ऐसे बैग को टच किया, क्योंकि वो मुझे पता था कि बैड टच है और जो अगर अभी आप मुझे छुएंगे, अभी आप मुझे जो छुएंगे ये गुड टच है या ये मुझे नॉर्मल लग रहा है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हाँ।
वो बैड टच के लिए मैंने रिएक्ट किया था। मुझे मुझे ये याद नहीं था कि मैं 45 किलो की हूँ, हो सकता है वो मुझे पलट के मारेगा तो मैं गिर जाऊंगी, ठीक है।
<laughs> बिल्कुल।
मैं पीछे मुड़ी, मैंने उसके सर पे एक टपली मारी और फिर वो पीछे पलट करके मुझे अरे मैडम, फिर मैंने उसे एक और मारा और मैं उसको पकड़ के, पता नहीं वो शक्ति मेरे अंदर कहाँ से आई थी, मैं उसे पकड़ के लेके पुलिस वाले के पास गई और फिर मैं उनको छोड़ करके फिर भागते हुए घर गई।
हाँ। हाँ।
तो मतलब क्योंकि मुझे ये बताया गया है कि कौन सा टच अच्छा है और कौन सा टच गंदा है, इसीलिए तो मैं शायद मैं रिएक्ट कर पा रही हूँ 45 केजी का होने के बाद भी।
बिल्कुल, और ये शक्ति हर महिला में होनी चाहिए विभूति।
होनी चाहिए, होनी चाहिए। जी।
पर अक्सर महिलाएं झिझक के कारण पीछे हट जाती हैं।
पीछे हट जाती है।
हर महिला के साथ कहीं ना कहीं ऐसी घटनाएं होती रहती हैं, लेकिन वो किसी से शेयर नहीं कर पाती हैं।
जी। जी, जी।
एज इसका प्रमुख कारण क्या मानती हैं?
क्योंकि आ, मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं अगर वो अपनी बहन से बताएगी तो हो सकता है उसकी बहन भी उसको उस नज़र से देखने लगे कि अरे तुम तो बच्चलन हो।
हाँ।
ये जो वर्ड आप फैमिली के अंदर रह करके अगर आप इसको, ये इतनी बड़ी सफरिंग है, ये आपको मतलब मेंटल ट्रॉमा दे सकती है कि आपके घर वाले, आपके माँ बाप, आपके भाई बहन, आपके दोस्त आपको बच्चलन समझने लगे।
बिल्कुल। बिल्कुल।
अगर आपने इसको अपने घर पे बताया कि अरे मम्मी मुझे तो एक आदमी ऐसे छू के निकला था, तो हो सकता है आपको बच्चलन समझ लिया जाए।
हम्म हम्म।
इसलिए मुझे ऐसा लगता है यहाँ पे भी एजुकेशन की ही कमी है। अगर माँ बाप एजुकेटेड होंगे तो ही वो अपने बच्चों को अच्छी एजुकेशन दे पाएंगे।
बिल्कुल।
पर यहाँ पे हम संस्कार को भी देखें, अगर माँ बाप के अंदर एजुकेशन ना हो पर संस्कार अच्छे हों, तो वो संस्कार से भी उसको बच्चलन नहीं समझेंगे।
हम्म। हम्म।
मतलब उस बच्ची के जो भी प्रॉब्लम्स हैं उसको समझेंगे और फिर उसको हो सकता है ठीक करने में हेल्प करे।
हम्म।
उतनी आप उतनी ज़्यादा नहीं जितनी एक एजुकेटेड फैमिली कर पाएगी, पर अपने एंड से वो बहुत हेल्प कर सकते हैं।
कर सकते हैं।
जी।
जैसे अगर ग्रामीण क्षेत्रों की बात, हम अपने विंध्य की बात करते हैं, विंध्य हमारा ज़्यादातर ग्रामीण क्षेत्र का है।
जी। जी।
विंध्य गांव में वो चीज़ें नहीं हो पाती हैं जो शहर में होती, वो एजुकेशन शायद नहीं हो पाता है, वो शायद मेंटेलिटी नहीं हो पाती लोगों के बीच में।
जो शहर में।
तो इसमें क्या मानती हैं कि गांव के लोगों के बीच कौन सी चीज़ें हैं जो होनी चाहिए, जो वो जो धारणा है उसको दूर करना चाहिए?
जी, ये पर्दा प्रथा जो है वो अगर औरत से औरत तक भी खत्म हो जाए, भले वो मर्द तक चलती रहे पर औरत से औरत तक भी अगर खत्म हो जाएगी तो मुझे ऐसा लगता है सेवेंटी परसेंट औरतों की मुश्किलें खत्म हो सकती हैं।
हम्म,
क्योंकि ऐसा है नहीं कि अगर आपने अपनी बूढ़ी दादी से बोल दिया कि दादी मुझे फलाने ने परेशान किया है तो आपकी दादी डंडी लेकर के आगे नहीं आएगी।
सही।
पर वो आपका दादी के पास तक जाने का जो सफ़र होता है ना, एक्चुअल में वो ही बहुत बड़ा होता है गांव में, ठीक है। तो वो पर्दा प्रथा अगर कम हो जाएगी, मतलब अगर सास बहू की सुन ले और बहू की बेटी की सुन ले, अगर सुन ले वो उस पर्दा प्रथा को हटाते हुए, तो मुझे ऐसा लगता है बात करने से ही बात बनेगी।
ठीक है।
जी।
विभूति बहुत खुल के बात कर रही हैं, वो तमाम मुद्दों पर, वो तमाम बातें जो महिलाएं अक्सर और हर महिला के साथ होता है लेकिन बात करने से झिझकती हैं।
क्योंकि विभूति आपने पीरियड्स को लेकर एक लंबा पोर्ट्रेट भी बनाया और एजुकेशन देने के गांव में, शहरों में या फिर कहें कि स्कूलों पे जाके आपने बच्चियों को इसकी एजुकेशन दी। अगर पीरियड्स की एज की बात करें, अक्सर लोग ये नहीं समझ पाते, अपने बच्चों को ये नहीं बता पाते कि ये एज पीरियड्स की एज होती है। हमारे आपके परिवार में हर जगह यही यही बातें होती है।
जी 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 जी
तो इसकी जो एक्चुअल एज है उसको क्या कहेंगे कि वो कौन सी प्रमुख एज है और जो एक्चुअल एज है जिसमें पीरियड्स शुरू होते हैं और लोग अपने बच्चों को नहीं बता पाते, अपनी बेटियों को नहीं बता पाते।
जी। जी, जो इसकी आइडल एज है वो है बारह साल।
हम्म।
पर आजकल बच्चियों जो भी मतलब ऐसे मैं देख रही हूँ कि फिफ्थ स्टैंडर्ड की बच्ची या फोर्थ स्टैंडर्ड की बच्ची को भी पीरियड्स आ रहे हैं।
हम्म।
मतलब वो नौ या दस साल की हो रही है तो भी उसको पीरियड्स आने लग रहे हैं। उसका बहुत बड़ा कारण मुझे लगता है जो हार्मोनल इम्बैलेंस हो रहा है, इतना जो एक्सेस यूरिया हमारे बॉडी के अंदर जा रहा है उसकी वजह से। और आ, मुझे ऐसा लगता है मतलब जैसे कि मुझे मेरी माँ ने बताया था खुल के कि देखो ये है सैनिटरी पैड और ये अब एज आ गई है, मतलब ये टाइम आ गया है, किसी भी मंथ में आपको ब्लीडिंग होगी जिससे आपको डरना नहीं है।
जब आपको पीरियड्स शुरू हुए थे।
जी, जब मुझे पीरियड शुरू हुए थे तो आपको डरना नहीं है, आप ब्लीड करोगी तो टेंशन नहीं लेना, मम्मी के कबर्ड से इसको निकालना है और उसे अटैच कर लेना है ताकि आपको दाग ना लगे, स्टे ना लगे।
हाँ। हम्म। क्या बात।
तो आ, मेरी जो मेरी जो स्टोरी थी, मतलब मैं देख के तो भी डरी, जैसे कि हर लड़की डरेगी कि ये क्या हो गया मेरे साथ, ठीक है, क्योंकि हमने प्रैक्टिकल नहीं देखा था, हमने मम्मी की बात सुनी थी, हमने प्रैक्टिकल नहीं देखा था कि ऐसा होगा और ऐसा करना पड़ेगा।
हम्म
मैं दौड़ते हुए अपने डैडी के पास गई थी और मेरे डैडी ने मुझको हेल्प किया कि नहीं अब तुम ऐसा करो, क्योंकि मम्मी नहीं थी, मम्मी नानी घर थी और डैडी ने मेरी हेल्प करी। तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर भाई या पिता भी इस मामले में अपनी बहन को या बच्चियों को समझाते हैं, प्रैक्टिकल करके भी उन्हें बताते हैं कि बेटा ये होती है वो सैनिटरी पैड और इसको ऐसे अटैच किया जाएगा, तो भी शायद बच्ची डरेगी नहीं आपको आगे उसके साथ कुछ भी घटना घटेगी तो बताने के लिए। इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि मम्मियों को या फिर हमारी इवन टीचर्स को, मैंने ये भी देखा स्कूल में सर्वे करते हुए कि टीचर्स भी उतना खुल के नहीं बात कर रही हैं बच्चियों से, जबकि बच्चियां बात करना चाह रही हैं। जब मैं गई तो क्यों उन्होंने मुझसे बात करी? क्योंकि मैंने उनसे बात की थी। तो अल्टीमेटली बात करने से ही बात बनेगी, जो मेरा एक ही मोटो है।
आप भी एक आप भी एक प्राइवेट स्कूल में टीचर हैं, आप अपने स्टूडेंट को कैसे बताती हैं?
जी जी जी। हाँ, मैं आपको बता रही हूँ, मेरे बैग में हमेशा ट्वेंटी सैनिटरी पैड्स मैं कैरी करती हूँ।
अच्छा।
कोई भी बच्ची स्कूल में नहीं जाती, मेरे पास डायरेक्टली आती कि मैम मेरे पेट में दर्द हो रहा है, मैं क्या करूँ, और मुझे हो सकता है डांट पड़े, ये ये सो सो टीचर्स है, प्लीज़ आप हमारी मदद करें, क्योंकि मेरा क्लास मिस हो रहा है। तो मैंने उनको अब तो इतना कंफर्टेबल कर दिया है कि बच्चियाँ मेरे कबर्ड से आकर के उसको लेके भी चली जाती हैं और कंफर्टेबल ही रहती हैं। और अगर उनको कुछ भी दिक्कत होती है, इवन उन्हें स्टेन भी लगता है, तो उनको ये पता है कि विभूति मैम के बैग में एक आध लोअर टी शर्ट भी पड़ा होगा, ताकि मतलब हमें अब डरने की ज़रूरत नहीं है।
नहीं,
एक ऐसा लीडर है हमारे साथ जो हमें इस वे में गाइड कर ले जाएगा और हमें बचा ले जाएगा, उस दाग धब्बे से बचा ले जाएगा।
ठीक है।
जी।
पीरियड्स में अक्सर लोग छुट्टियां लेते हैं, महिलाएं अक्सर छुट्टियां लेती हैं, लेकिन हमारे समाज में और ये कहें कि आसपास के हम विंध्य में रहते हैं, आप भी रहती हैं, तो वो चीज़ें नहीं हैं कि उनको हॉलिडे मिल पाए, इसको लेकर क्या कहेंगे?
जी जी जी। जी। जो भी बड़ी बड़ी एमएनसीज में अभी ये हो गया है, पीरियड का पेड लीव मिलने लगा है, मुझे ऐसा लगता है जब तक मेरे पास नहीं आ रहा है वो पेड लीव पीरियड में कि मैं रेस्ट कर सकूं। और ये इक्वालिटी की बात नहीं है कि हम मेल और फीमेल को अलग रखना है, नहीं, फीमेल बताइए लीव ले रही है, पेड लीव ले रही है, और उसके बाद हम बात करते हैं इक्वालिटी की है, इसमें इक्वालिटी की बात नहीं है। वो पेन और वो जो मेंटल डिसऑर्डर हो रहा होता है ना उस टाइम पे, जो भी दिमाग में उथल पुथल, पेट के अंदर उथल पुथल, उसके लिए जो बॉडी को रेस्ट चाहिए रहता है। मतलब आप सोचो ना, पूरी मसल्स हमारी स्ट्रेच हो रही होती है, मतलब बैक में और पैर में ऐसे दर्द होता है कि मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकती।
हम्म,
तो आ, मुझे ऐसा लगता है जब तक मेरे पास या मेरे साथ की जितनी भी टीचर्स हैं उनके पास या रीवा शहर में भी किसी एक दो स्कूल के अंदर भी ये प्रस्ताव नहीं आ जाता कि हाँ हमें अब पेड लीव मिलेगी, तब तक तो मैं खुश नहीं हूँ इस फैसले से कि हाँ मिलने लगा है बाहर, पर अभी तक मेरे पास नहीं पहुंच पाया।
नहीं पहुंचा। ठीक है, अब विभूति अपनी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं महिला सुरक्षा की बात। बहुत ज़रूरी होता है जब हम महिलाओं की बात करते हैं तो सुरक्षा एक बहुत बड़ा मुद्दा होता है। इसको क्या देखती हैं, क्या महिलाएं उतना सुरक्षित अभी भी नहीं है जितना होना चाहिए?
जी,
आप क्या मानती हैं?
मैं तो बहुत छोटे शब्दों में बोलूँगी कि हर छोटे शहर में आप अपना फ़ोन गूगल में सर्च करोगे तो उसमें ओयो मिल जाएगा, पर आप ओला बुक करना चाहोगे रात में 11 बजे तो आपको ओला नहीं मिलेगा।
हम्म,
रीवा जैसे शहर में भी आपको 11 बजे अगर निकलना है बिना गाड़ी के तो आपको ऑटो करना पड़ेगा, और हो सकता है उस ऑटो वाले ने नशे कर रखे हो तो आपको ऐसे बैठा लेगा कि मैडम आज मैं तुमको घर नहीं लेके जाऊंगा, अपने घर लेके जाऊंगा।
बिल्कुल।
फिर भी आपको उस डर को अपने अंदर रख के और आपको ये याद रख के निकलना पड़ता है उस ऑटो से कि नहीं, मैं, मुझे मेरा काम करना ही है। तो ये जो सेफ्टी का है ये तभी ठीक होगा जब यहाँ की जितने भी पॉलिटिकल लीडर्स हैं वो इस बारे में काम करेंगे कि ठीक है हमने जुगनू ऑटो ऐप चालू किया था पर वो दस दिन में ही बंद हो गया। अभी कोई भी ऐसी लड़की जैसे मैं ही हूँ, मुझे कभी कभी ऐसा हो जाता है कि मुझे ग्यारह बज जाते हैं और डैडी ऑफिस में है, भाई घर पे है, भाई अगर नहीं आ पाया तो मैं ऑटो से अकेले ट्रैवल कर रही हूँ। तो जो मुझे सामना करना पड़ता है तब उसके ऊपर काम करने की बहुत ज़रूरत है। एक एक ऐसा ऐप लॉन्च करना चाहिए, हो, अगर बहुत नहीं हो रहा है तो सिर्फ रीवा शहर शहर के अंदर ही कर दें कि जितनी भी लड़कियां अगर काम करना चाह रही हैं तो वो सेफ होकर के काम करें, फ्री माइंड से काम करें। उन्हें ये डर ना रहे कि हमें जल्दी भागना है, काम छोड़ो, हमें जल्दी भागना है क्योंकि हमें सेफ घर पहुंचना है। मतलब आप समझ रहे हैं, बात बस उतनी है, ओयो से ओला तक की दूरी।
ठीक है, सेफ्टी की बात की क्योंकि रीवा में आप रहती हैं, रीवा में महिलाओं की सुरक्षा को लेकर क्या कहेंगी?
जी।
आपने जो महसूस किया, क्या देखती हैं यहाँ महिलाओं की सुरक्षा की स्थिति क्या है?
मुझे ऐसा नहीं लगता है कि बहुत सुरक्षित हैं महिलाएं रीवा के अंदर।
हम्म।
टाइम की भी बाउंडेशन अगर हटा दें तो दिन दहाड़े भी बहुत से ऐसे केसेस हो जाते हैं जिसके चलते मतलब मुझे ऐसा फील नहीं होता कि हम सेफ हैं रीवा में बिना किसी ग्रुप के। अगर हम ग्रुप में चल रहे हैं तो सेफ है, अगर हमारे साथ कोई मेल कैंडिडेट चल रहा है तो हम सेफ हैं, पर अगर हम अकेले हैं तो हम, मैं खुद को, हम तो हटाइए, मैं खुद को सेफ फील नहीं करती हूँ। तो रीवा शहर में वुमेन की सेफ्टी के ऊपर काम होना चाहिए। कंस्ट्रक्शन बहुत सारा हो रहा है, शहर हमारा सुंदर दिखने लगा है और हर जगह जाओ तो रुक के बैठने की इच्छा होती है, पर अभी भी रुक के हम तभी बैठ पाएंगे उतना जब हमें घर पहुंचने में एक वो सेफ राइड मिल पाएगी। तो जी।
ठीक है, अंतिम सवाल, पेरेंट्स हमेशा, अभी हमने पहले भी बात की कि बात करने से एक झिझकते हैं, बच्चे भी झिझकते हैं, क्या कहना चाहेंगी तमाम लोगों को, हमारे दर्शकों को, कि अपने बच्चों से किस तरह की बातें करें, वो तमाम झिझक जो अक्सर बच्चों में और पेरेंट्स में होती है, उसको लेकर क्या कहेंगे?
दोस्त मतलब दोस्त उतना बनना ज़रूरी नहीं है कि आप एकदम उसके यार ही बन जाइए, आप तो शायद आपके और आपके पिता के बीच का दायरा ही ख़त्म हो जाए, पर दोस्त उतना बनना ज़रूरी है ताकि मैं मेरे डैडी से ये शेयर कर पाऊँ कि डैडी मेरे, मैं मेल फ्रेंड के साथ घूमने जा रही हूँ, मैं सेफ़ हूँ और मैं सेफ़ घर आ जाऊँगी।
खत्म हुई।
और अगर मेरी किसी से कुछ भी बातचीत होती है या उस दौरान उस रास्ते में भले ही इतने भरोसे के साथ मैं निकली अपने जिस भी फ्रेंड के साथ और कुछ घटना घटती है तो मैं डैडी को स्ट्रेट फॉरवर्ड बता पाऊँ, तो वो उतना मतलब दायरा रखते हुए भी थोड़ा सा फ्रेंडली होना बहुत ज़रूरी है, ताकि बच्चे जो हैं घर से भागें कम, बाहर दोस्तों के पास और घर में ही दोस्त बना लें अपने माँ बाप को।
हाँ, ठीक है।
जी।
चलते चलते विभूति, अंतिम सवाल, रोड सुरक्षा की आपने बात की, अक्सर ट्रेन में महिलाएं सफ़र करती हैं, ट्रेन में सुरक्षा को लेकर तमाम इंतजाम की बात होती है, लेकिन अक्सर वो फेल होते हुए दिखते हैं। क्या मानती हैं, क्या देखती हैं? आपने भी ट्रेवल किया होगा, कहाँ पे महिलाओं की स्थिति देखती हैं?
मैंने देखा है कि अगर अकेले ट्रैवल कर रहे हो आप तो आप एसी में ट्रैवल करो।
हम्म।
ऐसा ये माइंडसेट हो गया है कि एसी में अच्छे लोग ही चढ़ेंगे क्योंकि उनके पास पैसे ज़्यादा होंगे। तो मतलब पैसे जिसके पास ज़्यादा होंगे हो सकता है उसका दिमाग अच्छा हो, ऐसी धारणा बनी बनी हुई है, मतलब मेरे दिमाग में बनी हुई है, हम सबके दिमाग में बनी हुई है कि अगर अकेले लड़की ट्रैवल कर रही है तो। मेरे साथ एक इंसिडेंस हुआ था, मुझे कानपुर जाना था, क्योंकि मुझे बहुत जल्दी निकलना था इसलिए मेरे पास रिजर्वेशन नहीं था।
हम्म।
मैं स्लीपर में चली गई। अब दिमाग में तो सेट था कि मैंने एसी में मैं बैठी नहीं हूँ, हो सकता है मेरे साथ कोई घटना घट जाए, और हुआ वही।
हम्म।
पर मैंने उतर के स्टेशन मास्टर को जब इसकी कंप्लेन करी तो मैंने ये देखा कि नहीं, बोलने से आपकी मदद होती है। और लौटते वक्त मैं जब भी मैंने एक एप्लीकेशन लिखा था एक स्टेशन मास्टर को, उनको मैंने दिया, मैंने उनको बोला कि सर मेरे साथ ऐसी ऐसी घटना हुई थी और मुझे घर सेफ पहुंचना है, इसकी जिम्मेदारी आप उठाइए, नहीं तो मेरे साथ ये गलत होगा।
हम्म।
तो आ, उन्होंने मेरी इतनी हेल्प करी कि जहाँ भी ट्रेन रुक रही थी वहाँ मुझे दो लेडी कांस्टेबल देखने आ रही थी।
हाँ।
बाकी के आसपास के लोग सोच रहे थे कोई कह दिया दी है क्या।
<laughs>
तो पर मुझे ये बहुत अच्छा लगा कि मैंने उनसे बोला तो उन्होंने मेरी मदद करी।
बिल्कुल।
वो हर स्टेशन में मुझे पूछने आ रही थी कि विभूति तुम ठीक हो ना, पानी तो नहीं चाहिए, सब कुछ ठीक है ना। और मैं उन्हें रिपोर्ट देती जा रही थी, वो लिखती जा रही थी कि मैं ठीक हूँ हर स्टेशन में। फिर जब मैं रीवा एंटर करी तब तक वो कानपुर से मेरा एप्लीकेशन यहाँ फॉरवर्ड हो गया था। फिर वहाँ पे उन्होंने मेरा साइन लिया कि मेरी सेफ जर्नी थी।
हाँ, हाँ।
तो इसके बाद मैंने एक ऐप देखा है, जीआरपी एक माई हेल्प ऐप बन गया है, उसमें डबल क्लिक करने में तुरंत रेलवे हेल्पलाइन में नंबर लग जाता है। तो अच्छा लगा मुझे ये कि मैंने अगर कंप्लेन करी है तो उसका तुरंत तुरंत इतना अच्छा रिजल्ट, तो करने से ही बात होगी, फिर से वही मोटिव, बात करने से ही बात बनेगी।
बात हो। तो ये थी विभूति। विभूति ने बहुत खुलकर बात की, वो तमाम बातों को लेकर उन्होंने स्पष्ट किया कि अक्सर पेरेंट्स और बच्चों के बीच जो झिझक होती है, जिन बातों को लेकर झिझक होती है, वो अब नहीं होनी चाहिए। और हर माँ बाप ये चाहेगा कि उसके घर में भी विभूति जैसी एक बिटिया हो। विभूति से हमने तमाम बातों को लेकर जिक्र किया, उन तमाम हिस्सों को हमने जिक्र किया जो अक्सर घर से निकलकर कैमरे तक नहीं आ पाते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।